प्लीज सब्सक्राइब आर चैनल लाइक, कामेंट और हिट थे बेल आइकान हलो एब्रेवन वेलकम टू आर योटूब एज केसन चैलने सिक्षड अकडमी आज इस वीडियो में हम स्टेंडर्ड नाइन्थ का पिरियोडिकल असेस्मेंट टेस्ट यूनिट टेस्ट 3 में जो हमारा एक क्वेस्टन थोड़ा सा मिसर अंडेस्टेंडिंग हो गया था उसको सोल करेंगे अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए वीडियो को लाइक कर दिऑ और सभी के साथ शेयर कर दिजिए आपको मैंने वहां पर जो पिरियोडिकल असेस्मेंट टेस्ट था वहां submitted पर मैंने आपको तो वहाँ पे जो भी solid के बारे में मैंने बता दिया था तो यहाँ पे मैं आपको फिर से एक यहाँ पे liquid के बारे में बताना है हम इस liquid को कैसे separate कर सकते हैं ओके तो start करते हैं यहाँ पे आपका question number 12 मैं आपको 1 to 11 वाला यहाँ पे description ने link दे दूँगा अगर आपने नहीं देखा है ओ देख लेना देन 12 नंबर का आप इसमें से देख लेना ओके तो question है आपका how can we separate a mixture of two immisible liquids describe with a neat diagram the method of supplementation मैंने उसमें बता दिया था इसमें देखते हैं separation of two or more liquid सब्सक्राइब देखो अगर हम कोई भी दो लिक्विड हैं उनको हमें separate करना है तो कैसे करेंगा देखों यहाँ पर मेथड होता है fractionale distillation and by separating funnel दो आपके पास यहाँ पर होते हैं एक तो आप fractionale distillation से कर सकते हो एंड एक separating funnel से अब देखते हैं किसको मिहाँ इहाँ पर येुक्राइंग से करते हैं इसको सेफरेटिंग से स्थोज्लेट लिक्विड विच Mixt together in ओल प्रपोर्शन एंद फॉर्म सिंगल लेर आर कोड़ मिसिबल मीहमिसिबल का मीलिंग और मिसीबल का मेनिंग पहले समजते हैं ुमिसेभल मिस् pozw मिक्स यहां अगर मालोग कोई भी दो लिक्विड का आप मिक्स कर रहे हो एंड उसमें कि आप फोम और हो तो अब उसको हम बोलते हैं मिक्सिबल लिक्विड for example ऑलकोहल हुआ वाटर हुआ अलकोहल and water को mix करोगे, they are miscible, water and acetone को mix कर दो, ओभी miscible हो जाएंगे, next आता है, immiscible liquids क्या होते हैं, पहले ता आपको immiscible पता होना चाहिए, those liquids which do not mix with each other, and from separate layer are called immiscible liquid, means अगर आपने क्या किया, कोई भी दो चीजे mix की, liquid में, कोई दो liquid को mix किया, और वो completely mix नहीं होते हैं, उनके बीच layer बन जाता है, उसको बोलते हैं, हम वहाँ पे immiscible liquids, जैसे आपने घर पे भी example देखा, oil and water, दोनों को आप mix करोगे, देखोगे, तो oil उपर ही रह जाता है, mix नहीं होता है, petrol and water को mix करते ह तो कभी देखा होगा आपना की, वो mix कभी भी नहीं होता है, अब देखो, a mixture of invincible liquid, is separated by using an apparatus called separating funnel, अब हमें immiscible liquids को separate करना है, तो किसे करते हैं, separating funnel से करते हैं, देखो यह आपका fractional distillation है, fractional distillation में हम क्या करते हैं, यह पे को separate करते हैं हमें immisible का देखना है तो अगर आप इमसीबल का देखना चाहते हैं तो यह राइट कर लेना बट हम immisible की बात करते हैं यह आगे चलके यह सब के लिए यहाँ से separating funnel से हम क्या करते हैं immisible liquid को वहां पर separate करते हैं तो देखते हैं नेकले यह separating funnel का use करते हैं a separating funnel is a special type of funnel which has stopped cock in its steam to allow the flow of a liquid from it or to stop the flow of liquid from it अब देखो यह separating funnel होता है यह एक special type का funnel होता है जिसमें उपर के साइट एक cock लगा होता है ठीके और जिससे वो क्या करता है जो भी steam होता है उसको allow करता है flow होने के लिए flow of liquid को allow करता है हो liquid को flow होने के लिए और नहीं flow होने के आप उससे regulate कर सकते हो, stop कर सकते हो flow कर सकते हो now the separation of two invisible liquid by a separating funnel depends on the difference in their densities क्या करता है मालो कोई भी two invisible liquid ले रहे हो तो उसको मालो separate कैसे करता है तो उनकी density के बेज़ पे उक करता है separate density उनकी कितनी है जिसकी high होगी जिसकी low होगी उसके बेज़ पे उससे प्रेट करेगा तो देखते कैसे करता है तो यह आपका जो figure दिख रहा है यहाँ पे एक किसका है यहाँ पे आपका figure यहाँ पे separating funnel का है the mixture of two invisible liquid is put in a separating funnel इस type का आपका separating funnel होता है यहाँ पे आपको इसमें भर दिये जाता है यह देखो आप cut क्या है tab है मतलब core है यहाँ से इसको आप पे regulate करते हो stop होना है कि चालू होना है नीचे आपने baker रख दिये कौन सा liquid आ जाएगा यहाँ पे then आपको mix करके रख देना है इसके अंदर भर देना है then थोड़ा time allow to stand for some time कुछ time के लिए ऐसे बीना हिलाया रख देना है the mixture separate into two layers अब जैसे आप देखो यहाँ पे two layers इस तरह देख रहे है इसका color अलग है इसका color अलग से मैंने दिखाया हुआ है तो इस तरह से दो layer में क्या होते है और divide हो जाते है according to densities of the liquid in it अब क्या होता है density के base पे अब देखो जिसकी density low होगी वो क्या होगा उपर रहेगा जिसकी density high होगी वो वाला liquid नीचे रहेगा बैठा रहेगा density high that means उपर upside and density low that means downside now अब देखते हैं the heavier or denser liquid forms the lower heavier liquids या फिर denser liquid किसके बोलते हैं जिसकी high density होगी तो यहाँ पर देखो यहीं लिखा है the heavier or denser liquid form the lower layer whereas the lighter liquid form the upper layer light वाला जो liquid मिस्विल कम इसका density होता है वो उपर साइट रहेगा layer बे on opening the stock of separating funnel अगर आप इसको open करते हो the lower layer of heavier liquid comes out first and collected in the weaker अब जो high density वाला होता है denser liquid होता है जो heavier liquid होता है वो क्या होगा पहले यहाँ से weaker में collect हो जाएगा जब आप इसको tap को open करोगे okay when the lower layer of heavier liquid is completely run off the stock is closed अब देखो जैसे ही यह क्या होगा heavy यहाँ पे high density वाला जो liquid निचे आजाएगा पूरा का पूरा जैसे ही यह देखो पूरा का पूरा यह से निचे आजाए वहाँ पे आपको यह tab जो है को को बंद कर देना है close कर देना है तो जो है high density वाला इस weaker में आगे low density वाला आपका इस funnel में बच जाएगा तो इस तरह से हम separate करते है then the lighter liquid in the upper layer is collected in a separate beer by opening and the stop cock again अब क्या करो इस weaker को हटा दो यह high density वाला आ गया दूसरा weaker ला के रख दो बाद में जो low density वाला liquid है वो दूसरे weaker में यहाँ पे आ जाएगा तो इस तरह से हम इसको separate करते है आगे देखते हैं example अगर लेना है अभी तो जैसे मैं example लूँ water and kerosene water and kerosene को आपको करना है तो दोनो water and kerosene ले लोगे petrol and water का कर सकते हो oil and water का कर सकते हो benzene and ether का कर सकते हो etc can be represented separated by using separating funnel okay when the mixture of water and kerosene put in a separating funnel suppose आप क्या करते हो यहाँ पे water और kerosene लेते हो तो दोनों को रख दोगे separating funnel में जैसा इसमें रखा है ठीक है इस तरह से बाद में जो water होता है वो heavy होता है water के density ज़्यादा होती है किसके compare में kerosene के तो water के density ज़्यादा होती है तो क्या करेगा water यहाँ पे नीचे साइड बैठ जाता है और kerosene जो होता है oil उपर साइड आपने देखा होगा oil हमेसा उपर साइड रहता है ओके देन water being heavier forms the lower layer in the separating funnel नीचे साइड बैठता है whereas kerosene being lighter form the upper layer kerosene हलका होता है इसलिए उपर का layer form करता है and on opening the stop cock of separating funnel the lower layer of water comes out first and collected in the weaker अब देखो जो अगर आप stop को open कर देते हो तो क्या होगा जो नीचे कौन बैठा था water बैठा था है ना water वाले नीचे साइड था हैवी था उपन करके जैसे ही पूरा का पूरा water आ गया इसमें water पूरा का पूरा नीचे आ गया तो क्या करोगे आप यहाँ पर बचेगा kerosene फिर यह वाला वीकर हटा दो इधर रख दो दूसरा वीकर लाओ इसमें क्या करो उसकी resin को ले लो इस तरह से कर सकते हो ओके सब्सक्राइब now when water layer has completely run off then stop को जब water layer जो है पूरा नीचे आ जाएगा जैसा मैंने बताया then the kerosene is left behind in separating funnel तो funnel में सिप कौन बचेगा kerosene तो क्या करोगे it can be removed in a separate weaker बाद में उसको remove कर सकते है separate weaker में opening the stop cock again stop cock open करके तो इस तरह से हम separate कर सकते है कोई भी to immisible liquid को तो यहाँ पर आपका यह complete होता है thank you very much like, subscribe and share बाद में पर आपका यह जएगा